विभागीय तथा आयोग के माध्यम से आयोजित परीक्षाओं में अव्यवस्था के चलते प्रदेश सरकार बेरोजगारी से त्रस्त युवाओं के साथ मजाक एवं खिलवाड़ करने में लगी है। प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि पुलिस और पटवारी भर्ती परीक्षा से शुरू हुआ ये सिलसिला कंडक्टर भर्ती परीक्षा तक बेखौफ और बदस्तूर जारी है। सरकार विभिन्न विभागों में रिक्त पदों को भरने के लिए पारदर्शी परीक्षा व्यवस्था देने में पूरी तरह असफल रही है, जिसके चलते प्रदेश के युवाओं का भर्ती प्रक्रिया से विश्वास ही उठ चुका है, क्योंकि यहाँ जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली व्यवस्था कायम हो चुकी है। प्रेम कौशल ने कहा कि एक तो करोड़ों युवाओं का रोजगार छिन चुका है, ऊपर से सरकार की असफलता तथा नेतृत्व की कमजोरी की वजह से युवा वर्ग परीक्षा केंद्रों में हो रही हेराफेरी से घोर निराशा के आलम का सामना कर रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता ने मांग की है कि सरकार तुरंत इस घटनाक्रम की जिम्मेदारी तय करते हुए आवश्यक कार्रवाई अमल में लाए।
विभिन्न विभागों में भरे जाने वाले रिक्त पदों के लिए जिस तरीके से परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है, वो इस प्रदेश के लाखों बेरोज़गार युवाओं का मजाक उड़ाने जैसा है, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करने जैसा है। और ये पुलिस भर्ती से एक सिलसिला शुरू हुआ, उसके बाद पटवारियों की भर्ती से होते हुए अब कंडक्टर भर्ती में भी वही चीज़ें दोहराई गई हैं। स्थिति ऐसी हो चुकी है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। अराजकता और मनमानी का माहौल प्रदेश के अंदर है। एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स के अंदर जिस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस लेके परीक्षार्थी जा रहे हैं, एक परीक्षार्थी के बदले में दूसरा उसमें बैठ रहा है। प्रश्न पत्रों में जिस तरीके से गलतियाँ पाई गई, ये सारी चीज़ें व्यवस्था जो है उसमें अनियमितता और बद इंतज़ामी का परिचय देती है। और सरकार जो है वो पहले से ही जो करोड़ों हमारे युवा बेरोज़गार हो चुके हैं, सड़क पर आ चुके हैं, उनके प्रति इस तरह का रुख, इस तरह का रवैया अपनाकर पहले से दुखी, व्यथित और आहत युवाओं के प्रति निष्ठुरता का परिचय दे रही है तथा प्रदेश के अंदर विभिन्न विभागों में भरे जाने वाले पदों के लिए पारदर्शी परीक्षा जो है उसको आयोजित करने में सरकार और सरकार की एजेंसीज पूरी तरह से नाकाम हुई हैं, पूरी तरह से असफल हो रही है। और ऐसा प्रदेश के कमज़ोर नेतृत्व के चलते संभव हो सकता है। अगर नेतृत्व मजबूत हो, अनुभवी हो, तो इस तरह की घटनाएं बार-बार घटित नहीं हो सकती। मैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये मांग करता हूं कि जो घटनाक्रम कंडक्टर भर्ती के दौरान घटित हुआ है, उसके लिए सरकार तुरंत जिम्मेदारी तय करे और जिम्मेदारी तय करने के उपरांत आवश्यक कार्रवाई जो है उसको अमल में लाए।